नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pawan Pratap, YouTube channel total power solution पे। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो clamp meter पे है कि clamp meter की working principle क्या है, clamp meter कितने तरह के होते हैं और सभी clamp meter की working principle क्या होती है। वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो में आप लोगों को काफी कुछ सीखने को मिलेगा। और दोस्तों उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि हमने एक नया चैनल स्टार्ट किया है हेल्थ से रिलेटेड, और उसमें लॉजिकल वीडियोज भी आप लोगों को मिलेंगी। तो दोस्तों उस चैनल को भी यूट्यूब पे जाके सर्च कर लें जिसका नाम है total health and logic, total health and logic. उसको जाके यूट्यूब पे सर्च कर लें, उसको भी Subscribe कर लें, बेल आइकन दबा दें, नीचे उस चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों clamp meter सभी यूज करते हैं, क्योंकि clamp meter आजकल बिल्कुल कॉमन है, तो इसको यूज करने का तरीका आपको सभी को आता है। सिर्फ इसके working principle को समझते हैं कैसे ये काम करता है। एसी डीसी clamp meter में working principle में क्या फर्क है। दोस्तों clamp meter बेसिकली इसके अंदर जो मोस्टली जो पार्ट होता है वो मल्टीमीटर का ही पार्ट है, यानी कि जैसे AC voltage, AC DC voltage, resistance, diode, continuity, ये जो मल्टीमीटर का ही पार्ट है। सिंपली एक ये जो ऑप्शन है करंट मेजरमेंट का ऑप्शन है, करंट मेजरमेंट का जो सर्किट है उसको यहाँ पे एड ऑन कर दिया गया है। ये दोस्तों जो इसका ऊपर का पोर्शन है इसको क्लैंप बोलते हैं या जा बोलते हैं, जा यानी कि जबड़े जैसे होते हैं, ये क्लैंप है इसका, इसीलिए इसको clamp meter कहा जाता है। दोस्तों एक ये पोर्शन है इसका जो कि एक एडिशनल है, और साथ में बाकी जो पुश बटन है ये कॉमन है। ये एक आपका अलग आर ई एल करके पुश बटन है, ये एक एक्स्ट्रा, इन सबको हम डिस्कस करेंगे और इसके working principle को समझते हैं। दोस्तों ये जो clamp meter होते हैं ये तीन तरह के clamp meter होते हैं। एक clamp meter वो है जो सिर्फ एसी करंट को मेजर कर सकता है। दूसरा दोस्तों मेरे पास है ये एसी डीसी clamp meter है, यानी कि ये एसी करंट को भी मेजर कर सकता है और डीसी करंट को भी ये मेजर कर सकता है। तीसरा एक और होता है दोस्तों जो एसी और ये एसी डीसी clamp meter है जो मैंने आपको दो बताए हैं, इनके अंदर यहाँ पे हार्ड जा होती है, क्लैंप होती है, जिसके अंदर यहाँ पे फेराइट कोर होती है। लेकिन जो तीसरे टाइप का होता है दोस्तों उसके अंदर यहाँ पे हार्ड क्लैंप होने की बजाय फ्लेक्सिबल प्रोब होती है, जिसको हम मोड़ के और बहुत ही बिल्कुल संकड़ी जगह में भी कहीं अगर हमें करंट मेजरमेंट मेजरमेंट करना हो मशीनरी में तो वहां पे भी वो पहुंच सकती है आसानी से, और उसकी लेंथ भी काफी लंबी होती है। तो कहीं लेंथ में जाके भी अगर हमें मशीनरी के किसी पार्ट पे अगर मेजरमेंट करना हो तो फ्लेक्सिबल प्रोब के साथ जो clamp meter आता है उसको हम यूज कर सकते हैं, वो तीसरे टाइप का होता है।
दोस्तों, सबसे पहले हम एसी clamp meter को डिस्कस करते हैं। एसी clamp meter दोस्तों दिखने में बिल्कुल सेम ऐसा ही होता है जैसा मेरे पास ये AC DC clamp meter है, लेकिन इंटरनली उसके अंदर फर्क होता है। क्या होता है दोस्तों कि हमारा जो एसी clamp meter होता है उसके अंदर भी ऐसे फेराइट कोर होती है। इस प्लास्टिक के एनक्लोजर के अंदर फेराइट की कोर है दोस्तों, आयरन कोर है, फेराइट कोर है। एसी clamp meter के अंदर उस फेराइट कोर के ऊपर दोस्तों कॉपर की वायर को वाउंड किया होता है, लपेटे लगाए होते हैं, जिससे क्या होता है दोस्तों कि वो आपका एक सीटी का रूप धारण कर लेता है, वो यहाँ पे एक सीटी बन जाता है करंट ट्रांसफार्मर। दोस्तों वोल्टेज को मेजर करने के लिए हमें वोल्टेज को कम या ज्यादा करना पड़ता है। डीसी वोल्टेज के लिए हम डिवाइडर वगैरह यूज करते हैं, कुछ और ऑप्शन भी होते हैं। एसी के लिए हम एसी ट्रांसफार्मर यूज करते हैं जिससे वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन कर लेते हैं। दोस्तों इसी तरीके से करंट को स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए सीटी यानी कि करंट ट्रांसफार्मर का हम यूज करते हैं। इसका working principal वैसा ही है जैसा हमारा वोल्टेज ट्रांसफार्मर का है, क्योंकि हम इस पे फोकस करंट पे करते हैं इसलिए इसको हम करंट ट्रांसफार्मर करते हैं। प्रायोरिटी हमारा करंट को हम इसमें रीड करते हैं तो इसको करंट ट्रांसफार्मर बोलते हैं। प्रिंसिपल वही होता है। तो दोस्तों मान लीजिए मेरे पास ये वायर है और इसके एसी एम्पियर को मुझे मेजर करना है, तो मैं यहाँ पे एम्पियर पे कर लूंगा यहाँ पे सिलेक्शन, और एम्पियर पे सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे डीसी का ऑप्शन है तो मैं सिलेक्ट करूंगा तो एसी का ऑप्शन यहाँ पे आ गया है। और अब मैं यहाँ पे इसके क्लैंप को इसके ऊपर से करूंगा ऐसे, तो यहाँ पे मेरे को ये एसी एम्पियर यहाँ पे दोस्तों शो कर देगा। मैं अभी यहाँ पे फैन ऑन करता हूँ, कुछ लाइटें भी ऑन है ताकि कुछ एम्पियर हमारे को यहाँ पे दिखाई दे। देखिए 1.2 एम्पियर यहाँ पे दिखाई दिया, मैंने फैन ऑन कर दिया है। तो दोस्तों होता क्या है कि ये जो वायर है, ये वायर जो है ये प्राइमरी का काम करती है और ये हमारा जो फेराइट है इसके ऊपर जो कॉपर की वायर जो है वाउंड होती है वो हमारा सेकेंडरी का काम करती है। तो प्राइमरी से सेकेंडरी के अंदर जितना टर्न रेशियो है उसी हिसाब से करंट का भी जो है स्टेप अप या स्टेप डाउन हो जाता है, तो उससे हम यहाँ पे मेजरमेंट करते हैं। दोस्तों क्योंकि इसके अंदर नंबर ऑफ टर्न ज्यादा हैं तो ये वोल्टेज को तो स्टेप अप करता है लेकिन करंट को यहाँ पे स्टेप डाउन करता है, क्योंकि दोनों दोनों एक दूसरे के अपोजिट यहाँ पे काम करते हैं। तो एसी clamp meter के अंदर ये जो जबड़ा है, ये जो जा है, ये जो क्लैंप है वो एक सीटी का काम करता है, करंट ट्रांसफार्मर का। सीटी के ऊपर मैं एक स्पेशल अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन सीटी जो है करंट सेंसिंग के लिए यूज किया जाता है, करंट को स्टेप डाउन या स्टेप अप करने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ पे जो करंट ज्यादा है इसके अंदर स्टेप डाउन होके मिलेगा, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स हमारी यहाँ पे ज्यादा होती हैं सेकेंडरी में, तो वोल्टेज बढ़ेगी और करंट यहाँ पे कम होके हमें मिल जाएगा।
ये हमारा एसी clamp meter का बेसिक प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग है। दोस्तों जब इसके अंदर से करंट फ्लो होता है तो इसके जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इंड्यूस होता है और मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होने से सेकेंडरी में वोल्टेज यहाँ पे इंड्यूस होती है और उसी के रिस्पेक्ट में हमारा करंट भी जो है फ्लो उसके अंदर होता है। ये बेसिक है, मैग्नेटिक फील्ड पे ये काम करता है हमारा। अब दोस्तों मेरे पास जो है ये आपका AC DC clamp meter है। इसमें क्या फर्क होता है दोस्तों, सिंपल इतना ही फर्क होता है कि इसके अंदर फेराइट कोर तो इसके अंदर होती है, लेकिन इस फेराइट कोर के ऊपर कॉपर की वायर नहीं लिपटी होती, यानी कि ये सीटी का काम नहीं करता है, करंट ट्रांसफार्मर का ये काम नहीं करेगा क्योंकि इसके ऊपर कॉपर की वायर नहीं लिपटी हुई है। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, हॉल इफेक्ट सेंसर का यूज किया जाता है। ये जो जा है, क्लैंप है, इसके बीच में ये आपका कट है जिसकी वजह से हम इसको किसी भी वायर के ऊपर ऐसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो फेराइट कोर होती है ये बेसिकली करती क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड को कंसंट्रेट करती है, उसको फोकस करती है, उसको एक जगह पे एकत्रित रखती है, एक जगह इकट्ठा रखती है, कंसंट्रेट करके रखती है, उसको फोकस कर, करके रखती है फेराइट कोर। और दोस्तों ये जो बीच में कट है तो हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड है वो यहां से मूवमेंट करेगा, यहां से ये पाथ रहेगा उसका फेराइट कोर के थ्रू। लेकिन क्योंकि बीच में कट है दोस्तों, और इस कट के बीच में यहां पे इस पोर्शन में या इस पोर्शन में किसी एक पोर्शन में होल इफेक्ट सेंसर लगा दिया जाता है। होल इफेक्ट सेंसर काम करता है दोस्तों हमारा मैग्नेटिक फील्ड पे डायरेक्ट, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड को डायरेक्ट वो वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, ट्रांसड्यूसर है वो मैग्नेटिक फील्ड को वोल्टेज में कन्वर्ट करके हमें सप्लाई दे देता है। उसको हम बाद में एम्पलीफाई करके और उसको जो है स्केलिंग करके यूज कर सकते हैं सर्किट में डिस्प्ले पे उसको दिखाने के लिए। उसको एम्पलीफाई करते हैं, फिर उसको स्केलिंग करते हैं ताकि वो एक्यूरेट वैल्यू दिखाए। तो होल इफेक्ट सेंसर बीच में लगा होता है, लेकिन दोस्तों बीच में ये कट है तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसके बीच में दोनों कोर के बीच में गैप है। कितना भी आप इसको एक्यूरेट बना लें फिर भी गैप है, क्योंकि ये ओपन होता है तो गैप तो है ही, और बीच में इसके प्लास्टिक पार्ट भी लगे होते हैं दोनों तरफ, तो वो भी गैप को यहाँ पे बढ़ाता है। दोस्तों गैप होने का मतलब ये हुआ कि अब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हमारा यहाँ से और यहाँ पे जंप करता है। कितना भी आप इसको अच्छे तरीके से इसको बंद कर दें फिर भी गैप होने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से यहाँ जंप करता है और उसके बीच में हमारा ट्रांसड्यूसर यानी कि होल इफेक्ट सेंसर आता है, वो मेजरमेंट करता है हमारे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ के हिसाब से, वोल्टेज इंड्यूस कर देता है वो।
यहाँ पे भी हम कंफर्म करेंगे कि अगर मैं इस clamp meter को इस तरीके से मेजर करूँ या फिर धीरे धीरे इसकी जो क्लैंप है इसको धीरे धीरे दूर करता जाऊँ तो क्या हमारी रीडिंग में फर्क आएगा। अगर हमारा मैग्नेटिक फील्ड इसके थ्रू ही जंप करता है, सिर्फ हमारी फेराइट कोर से यहाँ से और यहाँ जंप करके आगे सर्किट को कंप्लीट करता है, यही पाथ है, तो 100% है कि हमारी रीडिंग में फर्क आएगा, रीडिंग कम हो जाएगी, क्योंकि यहाँ से यहाँ 100% जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जंप नहीं कर पाएगा, इसलिए यहाँ पे रीडिंग का फर्क आना चाहिए। तो डीसी clamp meter को हम यहाँ पे मेजर करके देखते हैं। दोस्तों अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जैसे ही मैं एम्पियर की सेटिंग पे लेके जाता हूं इसको, तो यहाँ पे दोस्तों पहले से ही ये कोई रीडिंग दिखा रहा है 75.9 एम्पियर। ये क्या दोस्तों, एसी के केस में ऐसा ये नहीं करेगा, जैसे ही मैं एसी पे सिलेक्ट करता हूं ये नहीं करता है, ये जीरो जीरो ही दिखाता है। लेकिन अगर मैं डीसी पे जाके इसको देखता हूं तो कोई ना कोई ये वैल्यू दिखाता है और वो फिक्स नहीं है, वो वेरी करती है। आपके आसपास कोई मैग्नेटिक कोई इंस्ट्रूमेंट है या कोई ऐसा डिवाइस है जो मैग्नेटिक फील्ड को क्रिएट करता है, या फिर हमारा नॉइज के अंदर जो हमारी एयर के अंदर जो नॉइज होती है मैग्नेटिक फील्ड की, जो डीसी इन नेचर है, या फिर अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है जो डीसी इन नेचर है, वो सब यहाँ पे उन सब का ये रिजल्ट आता है। ये अलग अलग दिखा सकता है, 144 एम्पियर भी दिखा सकता है, 20 एम्पियर भी दिखा सकता है। वो ये है कि आप की लोकेशन क्या है, आपके आसपास क्या इंस्ट्रूमेंट है, उन सब चीज़ों पे डिपेंड है। तो ये ऑफसेट वैल्यू है दोस्तों। Dc Ampere मेजर करने से पहले हमें इसको यहाँ पे जीरो करना पड़ेगा। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे अगर आपको मैं दिखा पाया तो ये देखिए, यहाँ पे एक दोस्तों पुश बटन है जिसके ऊपर लिखा हुआ है आर ई एल। ये स्विच है, इसका आर ई एल का मतलब होता है दोस्तों रिलेटिव, रिलेटिव रीडिंग मेजरमेंट के लिए इसको यूज किया जाता है। जैसे ही मैं इसको कुछ सेकंड के लिए प्रेस करूंगा तो दोस्तों यहाँ पे जो Dc Ampere की रीडिंग थी वो जीरो जीरो हो गई है। मतलब जो अभी 75 एम्पियर दिखा रहा था उसको हमने रेफरेंस मान लिया है, रिलेटिव रेफरेंस। उस 75 एम्पियर को रिलेटिव रेफरेंस मान के अब हम यहाँ पे अलग से एम्पियर मेजर करेंगे। उस मैग्नेटिक फील्ड को स्टडी करके ये जो यहाँ पे जो शो कर रहा था रीडिंग, वो ऑफसेट वैल्यू थी, वो हमारी डिफॉल्ट वैल्यू थी जो हमारे मैग्नेटिक फील्ड नॉइज की वजह से थी। जैसे ही हमने रिलेटिव वाले इस स्विच को प्रेस किया तो उसको रेफरेंस मान के उसको जीरो कर दिया, उसको हमने रेफरेंस मान लिया, उसको जीरो करके उसके रेफरेंस में, उसके रिलेटिव में अब हम यहाँ पे जितना भी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वेरिएशन आएगी उसके हिसाब से यहाँ पे करंट मेजर करेंगे। यानी कि उसको हमने रिलेटिव रेफरेंस मान लिया है इस स्विच को प्रेस करके। दोस्तों अब मैं क्या करता हूं, ये मेरे पास इन्वर्टर का बैटरी का वायर है, इसके ऊपर मैं लगा के चेक करता हूं।
18.8 एम्पियर ये दोस्तों दिखा रहा है यहाँ पे, 18.7 या 18.8। दोस्तों देखिए ये फेराइट का क्या इफेक्ट है यहाँ पे। अगर मैं इसको आगे पीछे मूव करता हूं तो दोस्तों रीडिंग में कोई फर्क नहीं आ रहा, 18.5 या जो भी है, ये देखिए 18.54 है, कोई इसमें फर्क ज्यादा नहीं आ रहा है। ये जो फर्क आता है ये वैसे ही फर्क है, मैं यहाँ पे भी रखूंगा तो भी आएगा। देखिए 18.6 है, 18.5 हो गया। ये वैसे आपका फर्क है आउटपुट वोल्टेज में फ्लक्चुएशन की वजह से, लेकिन इसको आगे या पीछे करने से कोई इसके अंदर फर्क नहीं आ रहा है, 18.5 18.6 ही है। यानी कि ये जो मैग्नेटिक आपका जो फील्ड है वो यहाँ पे कंसंट्रेटेड हो गया है फेराइट कोर के ऊपर। लेकिन दोस्तों अगर मैं इसको यहां से धीरे धीरे आगे से इसके क्लैंप को ओपन करता हूं धीरे धीरे, तो देखते हैं इसके अंदर फर्क आता है क्या। 18 से 16.4 हो गया, बिल्कुल जरा सा मैंने ओपन किया है जबड़े को, उसको जा को 15.3 हो गया है, 14 एम्पियर हो गया है। क्योंकि अब मैग्नेटिक फील्ड को जंप करता है तो उसकी एफिशिएंसी प्रॉपर नहीं है, वहां पे लॉस हो जाता है। ये देखिए 11 एम्पियर है, यानी कि अगर इसमें इसको मैं दूर करता जाऊंगा तो ये आपकी रीडिंग यहाँ पे कम होती जाएगी, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इधर से इधर और इधर से इधर जंप करता है, तो यहाँ पे बीच में एयर गैप आ गया, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है 100% ट्रांसफर नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से प्रॉपर रीडिंग नहीं आती है। होल इफेक्ट सेंसर को पूरा मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे रीडिंग कम आ रही है। अगर मैं अच्छे तरीके से इसको लगा दूंगा ऐसे तो रीडिंग हमारी प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आ जाती है। तो दोस्तों अगर आपके पास पुराना clamp meter है और उसके ये जो जाज हैं ये अगर लूज हैं तो उस केस में भी आपकी रीडिंग गलत आएगी। ये 100% परफेक्ट रूप से यहाँ पे इसकी ग्रिप होनी चाहिए, उसी से ये एक्यूरेट आएगी। देखिए 18.9 हो गया, मैंने थोड़ा प्रेस किया तो 18.8, 18.9 भी हो जाता है, यानी कि इनकी यहाँ पे परफेक्शन बहुत जरूरी है। अगर आपके ये लूज हो गए तो ये स्प्रिंग वगैरह अंदर जो होती है उसको ठीक कर लें। अगर ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट यहाँ पे रबर बैंड की 3 या 4 या 5 लेयर लेके रबर बैंड की यहाँ पे लगा दें, ताकि रबर बैंड उसको यहाँ पे हमेशा ग्रिप को बना के रखे और ये होल इफेक्ट सेंसर यहाँ पे प्रॉपर काम करे। दोस्तों जो काम ये आपका clamp meter इंटरनली एल्गोरिथम से सॉफ्टवेयर से करता है जीरो सेट करने के लिए रिलेटिव रेफरेंस का यूज करके, अगर आपका ये सेक्शन, ये सर्किट या ये स्विच खराब हो जाए और आप जीरो एडजस्ट ना कर पाए तो उसको मैनुअली कैसे करेंगे, उसको मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ, जिससे हमारे को ये समझ में आ जाएगा रिलेटिव रेफरेंस का जो ये लॉजिक है। दोस्तों सबसे पहले मैं इसका एम्पियर मेजर कर लेता हूं कि कितना एम्पियर अभी इसका है।
19.8 यानी कि 20 एम्पियर है। आपको नहीं पता, आप सीधा सा इसको डीसी पे करें। अभी ये 34.5 34.5 एम्पियर ये शो कर रहा है ऑफसेट वैल्यू। आप एज इट इज बिना जीरो एडजस्ट करें, क्योंकि जीरो एडजस्ट तो होती नहीं है, इसको एज इट इज लगा दें। 34.5 था, अभी ये 14.5 है, तो 34.5 में से 14.5 डाल लेस करेंगे तो 20 आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो हमारा 20 एम्पियर जो है करंट यहाँ पे हमने कैलकुलेट कर लिया है।